Namaskar Doston, supremecourt के चीफ जस्टिस DY Chandracud ने साफ शब्दों में कह दिया है कि उनके और प्रधानमंत्री Narendra Modi के बीच में किसी भी तरीके की कोई डील नहीं हुई है। उन्हें लेकर जो बातें चल रही हैं वो सरासर गलत हैं। असल में दोस्तों, कुछ दिन पहले पीएम मोदी और चंद्रचूड़ की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुई थी। देखिए, ये वो तस्वीर है। इसमें CJI प्रधानमंत्री Narendra Modi और CJI की पत्नी साथ में खड़े होकर पूजा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। गणेश चतुर्थी के मौके पर प्रधानमंत्री Narendra Modi CJI चंद्रचूड़ के घर पर पहुंचे थे। उस समय उन्होंने गणपति पूजा भी की थी। तब CJI चंद्रचूड़ को काफी ट्रोल किया गया था। कई तरीके के सवाल विपक्ष ने भी उठाए थे और पूछा था कि क्या इसीलिए खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi CJI चंद्रचूड़ के घर पर पहुंच गए हैं। दोस्तों, CJI चंद्रचूड़ के आवास पर पीएम मोदी के जाने को लेकर के शिवसेना यूबीटी के नेता संजय राउत ने भी एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि संवैधानिक अधिकारियों और राजनीतिक नेताओं के बीच इस तरीके की बातचीत से न्यायपालिका में विश्वास कमजोर हो सकता है। प्रधानमंत्री ने CJI के आवास का दौरा किया और उन्होंने एक साथ आरती की। हमारी चिंता यह है कि जब संविधान के संरक्षक इस तरीके से राजनीतिक नेताओं से मिलते हैं तो इससे संदेह पैदा होता है। महाराष्ट्र में हमारा मामला, जिसमें वर्तमान सरकार शामिल है, ये मुख्य न्यायाधीश के समक्ष सुना जा सकता है और प्रधानमंत्री इसका हिस्सा हैं। हमें इस बात की चिंता है कि क्या हमें न्याय मिलेगा। मुख्य न्यायाधीश को इस मामले से खुद को अलग करने पर विचार करना चाहिए। दोस्तों, अब ये तमाम सवाल उठने के बाद खुद CJI चंद्रचूड़ ने अपनी चुप्पी तोड़ी है और जवाब भी दिया है। उन्होंने कहा कि जब भी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और supremecourt के चीफ जस्टिस राज्यों और केंद्र सरकार के प्रमुख से मिलते हैं तो वो कभी भी किसी केस पर चर्चा नहीं करते। ये जो बैठकें होती हैं ये अक्सर प्रशासनिक मामलों से जुड़ी हुई होती है और इसका मतलब ये नहीं होता है कि इसमें कोई डील हो रही है। उन्होंने बताया कि सरकार के प्रमुखों के जजों की बैठकें आवश्यक हैं क्योंकि राज्य सरकारें और न्यायपालिका के लिए बजट पारित करती हैं। मुख्य न्यायाधीश ने इस पूरे मामले पर आगे क्या कहा वो भी देखिए। वो कहते हैं कि हम मिलते तो हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि कोई डील तय हो गई है। हमें राज्य के मुख्यमंत्री से संवाद में रहना होता है क्योंकि हमें न्यायपालिका के लिए बजट देना होता है। ये बजट जजों के लिए नहीं है। अगर हम नहीं मिलेंगे और केवल पत्रों पर निर्भर रहेंगे तो हमारा काम नहीं चलेगा। इसके आगे CJI चंद्रचूड़ कहते हैं कि जब हम मिलते हैं तो मेरा विश्वास कीजिए, राजनीतिक व्यवस्था में बहुत परिपक्वता होती है। उन बैठकों में मेरे अनुभव में कभी भी कोई सीएम लंबित मामले के बारे में नहीं बोलेगा। दोस्तों, उन्होंने जोर देते हुए ये भी कहा कि न्यायपालिका पूरी तरीके से स्वतंत्र है। उन्होंने बताया कि प्रशासनिक पक्ष पर न्यायपालिका और सरकार के कार्यों के बीच में एक अंतर होता है। उनका कहना था कि ऐसी मुलाकातें इसलिए ज़रूरी होती हैं ताकि जो भी फैसले होते हैं वो सिर्फ पत्रों के माध्यम पर न रह जाएं, बल्कि सरकार और supreme court के चीफ जस्टिस मिलकर अच्छे संबंध भी बना सकें। दोस्तों, supreme court और वर्तमान सरकार के बीच में प्रशासनिक संबंध शीर्ष अदालत की ओर से किए गए जो भी फैसले होते हैं, काम होते हैं, उनसे अलग होते हैं, इसका भी उन्होंने जिक्र किया। ये परंपरा है कि सीएम या फिर मुख्य न्यायाधीश त्योहारों या फिर शोक सभाओं के समय एक दूसरे से मुलाकात कर लेते हैं। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि साफ तौर पर हमें ये समझना चाहिए कि इसका हमारे न्यायिक कामों पर कोई असर नहीं पड़ता है। हमें ये समझना चाहिए कि जनता की ओर से देखी जा रही बैठक में कोई भी डील नहीं हो रही है। अब CJI चंद्रचूड़ ने अपनी सफाई तो दे दी है, लेकिन जनता इसके बारे में क्या सोचती है, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।